तो हेलो इंजीनियर, स्वागत है आपका फिर से एक बार। मैं हूं इंजीनियर टिकेश कुमार और आज का टॉपिक है हमारा identification of expansive soil. Expansive soil कहने का मतलब क्या है कि ऐसा सॉइल जो कि हमारे construction में हमारे लिए जो है एनिमी का काम करता है। काफ़ी ज़्यादा expansive होने का मतलब है कि हमारे construction का या प्रोजेक्ट का कॉस्ट जो है ज़्यादा कर देता है। इसको हम लोग बोलते हैं expansive soil, जिसमें जो है काफ़ी सारी कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो देखी जाती है। एज पर हम बात करें एग्रीकल्चर पर्पज से तो वो तो बहुत अच्छा होता है, लेकिन construction के पर्पज से हमारे लिए घातक होता है। तो ऐसे सॉइल को हम लोग expansive soil बोलते हैं। देखते हैं कौन कौन से इसके कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। तो सबसे पहला इसमें जो क्ले मिनरल पाया जाता है, जिसके वजह से इसमें जो है स्वेलिंग प्रॉपर्टी देखी जाती है, जो कि मॉइस्चर मिलने पे काफ़ी ज़्यादा स्वेल हो जाता है और जैसे ही मॉइस्चर लॉस होता है काफ़ी ज़्यादा क्रैक्स इसमें देखने को मिलता है। वो जो क्ले मिनरल इसमें पाया जाता है उसका नाम है मोंटमोरिलोनाइट। इसके अलावा और भी क्ले मिनरल्स होते हैं जैसे कि केओलिनाइट, इलाइट। अगर आप expansive soil की बात करेंगे जिसकी जो प्लास्टिसिटी होती है काफ़ी हाई होती है और परमिबिलिटी जो है काफ़ी कम होती है। इसकी लोड बेयरिंग कैपेसिटी के बारे में बात करें तो लोड बेयरिंग कैपेसिटी जो है काफ़ी कम होता है इसका, और इसमें जो है डिफरेंशियल सेटलमेंट जो है देखा जाता है, जैसे कि आप ब्लैक कॉटन सॉइल को समझ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है ऐसे सॉइल पे हमको जो है construction करना काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग होता है। ऐसे टाइप के सॉइल पे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग और श्रिंकेज प्रॉपर्टी होने की वजह से हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर में क्रैक्स जो है वो देखने को मिलता है। चलिए अब इसकी क्ले मिनरल की बात करें तो टू रेशियो वन का होता है। टू रेशियो वन कहने का मतलब होता है कि इसमें एक गिप्साइट का सीट होता है और दो सिलिका का सीट होता है। इसका जो साइज अगर आप देखेंगे टेन एंगस्ट्रॉन, मतलब काफ़ी छोटा होता है। और ये आपका क्ले मिनरल होता है, कहाँ पाया जाता है, जैसे मैंने आपके सॉइल के क्लासिफिकेशन वाले पार्ट में भी बताया, जहाँ पे वॉल्केनिक इरप्शन होता है, जहाँ से वॉल्केनिक से एस निकलता है, राख निकलता है, उस राख में बेंटोनाइट की मात्रा होती है और उस बेंटोनाइट में काफ़ी ज़्यादा आपका मोंटमोरिलोनाइट की मात्रा होती है। और जहां भी वॉल्केनिक इरप्शन होता है वैसे जगहों पे बेसाल्ट रॉक बनता है और उस बेसाल्ट रॉक के वेदरिंग की वजह से ब्लैक कॉटन सॉइल जो बनती है। इसलिए ब्लैक कॉटन सॉइल में सबसे ज़्यादा मात्रा में चीका, जिसको हिंदी में बोलते हैं और इंग्लिश में हम इसको बोलते हैं क्या, मोंटमोरिलोनाइट, जिसकी मात्रा पाए जाने की वजह से काफ़ी ज़्यादा इसमें जो है अनसर्टेन प्रॉपर्टी जो है वो देखी जाती है, जो कि हमारे construction के लिए फेवरेबल नहीं होता है। चलिए अब बात करते हैं हम लोग क्यों इंपॉर्टेंट है कि हम लोग जो है इस सॉइल को आइडेंटिफाई करें कि expansive soil है या नहीं है। सबसे पहली बात आती है फाउंडेशन की डिजाइन। जब भी हम फाउंडेशन की डिजाइन करते हैं तो सबसे पहले हमें सॉइल की बेरिंग कैपेसिटी जो है फाइंड करनी पड़ती है। तो यहाँ पे अगर आपका सॉइल जो है expansive soil है तो जाहिर सी बात है उसमें जो है बेरिंग कैपेसिटी जो है काफ़ी कम मिलेगी। तो वहाँ पे जैसे कि हम लोग जो है जियो फाइव जो सॉफ्टवेयर है वहाँ पे हम लोग जो है जब फाउंडेशन की डिजाइन करते हैं तो वहाँ पे हमको सॉइल का टाइप जो है वो डालना पड़ता है। Then फिर उससे जो है रिजल्ट निकलता है किस साइज का आपको फाउंडेशन वहाँ पे डालना है या डीप डालना है या सेलो फाउंडेशन वहाँ पे सूटेबल रहेगा, जैसा भी हो। तो ये जो जियो फाइव सॉफ्टवेयर है आपको आगे के सेक्शंस में पढ़ने को मिलेगा जियोटेक के हमारे एप्लीकेशन में जो कोर्स है उसके अंदर। उसके अलावा हम इसको आइडेंटिफाई करके हमारा जो रिस्क पोटेंशियल्स है उसको जो है कम कर लेते हैं। अगर हमको पहले से पता है कि यहाँ पे expansive soil है तो वहाँ पे हम उसके अकॉर्डिंगली क्या करते हैं, फाउंडेशन का डिजाइन करते हैं, उसके अकॉर्डिंगली हम जो है प्रिकॉशंस को लेते हैं। उसके बाद आता है आपका construction प्लानिंग। तो यहाँ पे आपका अगर expansive soil है तो construction प्लानिंग भी बदल जाएगी। कैसे? अगर मैं यहाँ से ब्लैक कॉटन सॉइल निकाल रहा हूँ तो यहाँ पे मेरे को बाद में फिलिंग करने के लिए या तो मुरुम चाहिए होगा या तो मुझे क्या होगा, स्टोन डस्ट की जरूरत पड़ेगी। तो उसके लिए भी प्लानिंग में क्या आपको चेंज करना पड़ेगा कि आपको इस construction के लिए उस प्लानिंग में आपको ऐड करना पड़ेगा पर्टिकुलर वर्क को। इसके अलावा हम जो है प्रोएक्टिव construction प्रैक्टिस को भी फॉलो करते हैं। जैसे कि अगर हमारा expansive soil है तो वहाँ पे हम पहले ही सॉइल स्टेबलाइजेशन का काम करते हैं, then फिर वहाँ पे construction का काम स्टार्ट करते हैं।
आज इस कॉम्पिटिटिव जॉब मार्केट में जहाँ जॉब पाना मुश्किल है, वहीं सिविल गुरुजी से ट्रेंड इंजीनियर्स अच्छी करियर ग्रोथ कर रहे हैं, क्योंकि सिविल गुरुजी की ऑनलाइन Training डिजाइन की गई है इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, जहाँ आप एक्सपर्ट ट्रेनर के साथ सीखते हैं एस्टिमेशन निकालना, सर्वेइंग करना, क्यूएस एंड आरए निकालना, बीबीएस निकालना, बिल बनाना, कॉन्ट्रैक्ट एंड टेंडरिंग के साथ और भी इंपॉर्टेंट स्किल्स आपके टाइम शेड्यूल की फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से और इंडिया के सबसे अफोर्डेबल कॉस्ट में भी। तो अभी फोन उठाओ और कॉल लगाओ 9111001234 पर और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके अधिक जानकारी भी ले लो।
चलिए, तो expansive soil को कैसे हम लोग फाइंड आउट करेंगे, उसके लिए हमारे पास एक टेस्ट है जिसको हम लोग परफॉर्म करते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं फ्री सॉइल टेस्ट या फिर डिफरेंशियल फ्री सॉइल टेस्ट। यहाँ पे फ्री सॉइल टेस्ट और डिफरेंशियल फ्री सॉइल टेस्ट क्या है? फ्री सॉइल टेस्ट में हम लोग जो है वाटर में सॉइल को डालते हैं, उसमें जो कितनी वॉल्यूम चेंज हो रहा है इसको देखते हैं, और डिफरेंशियल वाले में क्या करते हैं, वाटर और केरोसिन दोनों में हम एक्सपेरिमेंट को करके देखते हैं। तो सबसे पहले चलते हैं इस टेस्ट को करने के लिए जो IS code हम लोग फॉलो करते हैं वो IS code है आपका 2720 पार्ट नंबर 40, इसको हम लोग फॉलो करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, 10 ग्राम ड्राई सॉइल जो है आपको लेना है, ओवन ड्राई से ड्राई सॉइल होना चाहिए और वो जो सॉइल है 425 माइक्रो आईएसयू से पास होना चाहिए। उसके बाद क्या करते हैं, 100 एमएल का ग्रेजुएटेड सिलेंडर लेते हैं दो, जिसमें एक में केरोसिन भरा होता है और एक में डिस्टिल्ड वाटर होता है। अब केरोसिन वाले में भी आपको सॉइल के सैंपल को सेम अमाउंट में डालना है और वैसे ही आपको डिस्टिल्ड वाटर वाले में भी। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद ग्लास रॉड से उसको अच्छे से सेक करना है और सेक करने के बाद उसको सेटल होने के लिए छोड़ना है कम से कम 24 घंटे के लिए। 24 घंटे बाद जब वो सेटल हो जाएगा तो उसमें आपको जो है ग्रेजुएशन को देखना है कि कितना एमएल हमारा डिस्टिल्ड वाटर में आ रहा है और कितना हमारा वॉल्यूम चेंज केरोसिन में दिख रहा है। जैसे कि मैंने यहाँ पे अपने एक्सपेरिमेंट के अकॉर्डिंगली डाटा यहाँ पे लिया हुआ है कि जो सॉइल का वॉल्यूम है वाटर में 75 ml आया और केरोसिन का वॉल्यूम जो है आपका 50 ml आया। अब मेरे को फ्री सॉइल इंडेक्स निकालना है परसेंटेज में, तो क्या करूंगा, यहाँ पे फॉर्मूला लगाऊंगा। क्या है फॉर्मूला मेरा कि soil volume in water minus soil volume in kerosene divided by soil volume in kerosene multiply 100 करूंगा। ये सारा वैल्यू मैं इस फॉर्मूले में डालूंगा और फिर मेरे को यहाँ पे फ्री सॉइल इंडेक्स जो है मिल जाएगा। यहाँ पे मुझे जो फ्री सॉइल इंडेक्स मिला ये 50% मिला। अब इस 50% जो मिला इसको मैं क्या करूंगा, इस टेबल से कंपेरिजन करूंगा। यहाँ पे मेरे को फ्री सॉइल परसेंटेज में दिया हुआ है, डिग्री ऑफ एक्सपांशन दिया हुआ है और डिग्री ऑफ सिविरिटी दिया हुआ है। जैसे कि अगर मेरा लेस देन 50 है तो डिग्री ऑफ एक्सपांशन जो है लो है और नॉन क्रिटिकल है। वैसे ही आपको बाकी वैल्यूज दिए हुए हैं 50 से 100, 100 से 200 और 200 से अगर ज़्यादा है तो वेरी हाई होगा और सीवियर होगा। तो यहाँ पे इस चीज़ को आप जो है आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आपका जो सॉइल है किस कैटेगरी पे लाई कर रहा है और उसके अकॉर्डिंगली आपको जो प्रिकॉशंस है वो लेने पड़ेंगे। चलिए देखते हैं और कौन-कौन से अदर लैब टेस्ट होते हैं इसके बारे में। तो वैसे तो आपका बहुत सारे जो सॉइल के टेस्ट हैं, टेस्ट वाले पार्ट में आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे वीडियोस जो एप्लीकेशन में कोर्स के अंदर डले हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे प्लास्टिसिटी इंडेक्स की अगर मैं बात करूँ तो अगर आपका प्लास्टिसिटी इंडेक्स जो है ज़्यादा आता है तो उसमें जो है स्वेलिंग पोटेंशियल जो है उतनी ज़्यादा होगी। श्रिंकेज लिमिट की बात करूँ कि लोअर श्रिंकेज लिमिट रहेगा, इसका मतलब ये है कि आपका जो सॉइल के स्वेलिंग जो है बहुत ही कम मॉइस्चर कंटेंट में होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर मैं कोलाइडल कंटेंट की बात करूँ तो उसमें कोलाइडल कंटेंट ऐसे कंटेंट्स होते हैं जो कि उसमें घुल जाते हैं और उसके छोटे छोटे पार्टिकल जो है मॉइस्चर आने पर काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग प्रॉपर्टी जो दिखाती है, ठीक है। तो ये अगर ये कोलाइडल कंटेंट ज़्यादा है आपकी सॉइल की स्वेलिंग पोटेंशियल जो है वो ज़्यादा होगी। यहाँ पे आप टेबल पे देख सकते हैं आपको liquid limit, plastic limit, shrinkage limit, free swell index और आपका डिग्री ऑफ एक्सपांशन और डिग्री ऑफ सिविरिटी जो है आपके नंबर के अकॉर्डिंग से यहाँ पे दिया गया है। जैसे जैसे नंबर्स बढ़ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आपका जो डिग्री ऑफ एक्सपांशन है वो भी बढ़ रहा है और डिग्री ऑफ सिविरिटी जो है वो भी बढ़ते जा रहा है। जैसे कि आपका एक देखते हैं फ्री स्वेल इंडेक्स परसेंटेज में लेस देन 50 है तो लो है, नॉन क्रिटिकल है। 50 से 100 में आपका मीडियम है और मार्जिनल है, और 100 से 200 में देखें तो यहाँ पे डिग्री ऑफ एक्सपांशन जो काफ़ी ज़्यादा होगा, जो कि एक क्रिटिकल सिचुएशन है। ग्रेटर देन 200 रहेगा तो बहुत ज़्यादा एक्सपांशन यहाँ पे आपके सॉइल में देखने को मिलेगा और ये जो है एक सीवियर कंडीशन है। चलिए फील्ड में हम लोग कौन-कौन से ऐसे टेस्ट करते हैं expansive soil को पहचानने के लिए देखते हैं। तो सबसे पहला काम करते हैं हम लोग plasticity index test. Plasticity index test में क्या करते हैं हम लोग, प्लास्टिसिटी फाइंड करते हैं। उसमें हम क्या करते हैं, जो हमारा सेचुरेटेड सॉइल है उसमें थ्रेड बनाने की कोशिश करते हैं। थ्री एम एम का थ्रेड बनाते हैं। अगर वो थ्री एम एम थ्रेड नहीं बन पाता है तो उसमें जो प्लास्टिसिटी थोड़ी कम है। अगर थ्री एम एम का थ्रेड अच्छे से बन जाता है तो उसमें काफ़ी ज़्यादा प्लास्टिसिटी, इसका मतलब क्या है, उसमें क्ले की मात्रा है और वो expansive soil है, ठीक है। श्रिंकेज क्रैक्स आप जो है ऑब्जर्व करते होंगे, जैसे कि कुछ ऐसे पार्ट जहां पे आपका पॉन्ड वाला पार्ट या लेक वाला पार्ट जहां पे सूख जाता है गर्मी के दिनों में, वहां पे देखना आपको क्रैक्स देखने को मिलता है, उसको हम लोग बोलते हैं श्रिंकेज क्रैक। अगर किसी सॉइल पे ऐसे क्रैक्स देखने को मिल रहा है तो वो जो क्या है expansive soil है, जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग बोलते हैं field permeability test. Field permeability test में कैसे करते हैं, आप अगर आप कोई सॉइल लिए, उस सॉइल पे आप क्या करेंगे, उसमें जो है वाटर को एंटर कराएंगे और उसमें देखेंगे कितनी परमेबल है। जैसे कि यहाँ पे मैं एग्जांपल के थ्रू पे एक सैंड, सिल्ट और क्ले लिया हुआ है। यहाँ पे हमने वाटर को पास कराया तो यहाँ पे देखो सैंड में आपका वाटर जो है जल्द परमिट हो जाता है, लेकिन यहीं पे आप क्ले में देखेंगे तो छोटे-छोटे पार्टिकल होने की वजह से वहाँ पे एक क्लूड जैसा बिहेव करता है, उसमें जो परमिबिलिटी जो है काफ़ी कम होती है। तो इससे आप पहचान पाएंगे कि वो जो है क्ले है और expansive soil है। उसके अलावा यहाँ पे हम करते हैं swelling pressure test. Swelling pressure test में क्या है, ड्राई सॉइल पे हम मॉइस्चर एंटर कराते हैं और वहाँ पे प्रेशर गेज लगा के रखते हैं और वो प्रेशर गेज जो है वहाँ पे आपको रीडिंग देता है। जब मॉइस्चर कंटेंट सॉइल में आता है तो वो प्रेशर की वजह से जो है अपने वॉल्यूम को एक्सपैंड करता है, जिससे कि हमको एक रीडिंग मिलती है और उससे हमको पता चलता है कि सॉइल कितना expansive है।
इसके बाद हम लोग जो है एक टेस्ट करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं vane shear test. Vane shear test में क्या होता है, यहाँ पे आप जो क्या करते हैं, वेन लाइक स्ट्रक्चर होता है उसको सॉइल में इंसर्ट कराते हैं और शियर स्ट्रेंथ को पता करते हैं। अगर आपका शियर स्ट्रेंथ बहुत कम निकल के आता है तो इसका मतलब ये है कि वो जो है expansive soil है। तो इस तरीके से हम जो है फील्ड टेस्ट भी करते हैं। चलिए अब बात करते हैं हम लोग design of foundation on swelling soil. Swelling soil पे कौन कौन सी ऐसी बातें जिसको आपको ध्यान में रखना चाहिए डिजाइनिंग के टाइम। पहला है आपका structure are made strong to withstand the effect of swelling. सबसे पहला चीज आपको ये देखना है कि आपका जो फाउंडेशन है वो स्ट्रांग होना चाहिए, स्वेलिंग प्रेशर की वजह से उसमें जो क्रैक्स नहीं आने चाहिए। दूसरा है आपका structure are made flexible so that they can change their shape according to pressure. मतलब आपका जो स्ट्रक्चर बनेगा उसको आपको फ्लेक्सिबल बनाना पड़ेगा, क्योंकि उसमें जैसे प्रेशर आएगा, जिस इंटेंसिटी का प्रेशर उसमें आएगा उसके अकॉर्डिंग जो है शेप चेंज कर लेगा, तो आपका जो स्ट्रक्चर है वो क्रैक नहीं होगा। इसके अलावा अगर आप स्वेलिंग सॉइल पे फाउंडेशन की डिजाइन करते हैं तो काफ़ी डीप फाउंडेशन वहाँ पे देना पड़ता है, ताकि हमारा स्वेलिंग और श्रिंकिंग जो प्रॉपर्टीज जो सॉइल पे हो रही है उसका इफेक्ट फाउंडेशन पे ना पड़े। और यहाँ पे डीप फाउंडेशन में हम लोग क्या करते हैं, बेवेल्ड पियर्स यूज करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ऊपर के इमेज में ये जो फाउंडेशन आप देख पा रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं बेवेल्ड पियर। और एक पाइल जो हम लोग यूज करते हैं जिसको बोलते हैं अंडर रिम्ड पाइल। ये अंडर रिम्ड पाइल्स में कुछ बकेट टाइप का स्ट्रक्चर जो बना होता है, और ये जो बकेट टाइप का स्ट्रक्चर होता है आपका जो स्वेलिंग प्रेशर होता है उसको रेजिस्ट करने का काम करता है। इसके अलावा स्वेलिंग सॉइल पे हम लोग जो है इम्परमेबल एप्रॉन जो है वो यूज करते हैं। जैसे आप बेसमेंट construction में देखेंगे तो वहाँ पे एप्रॉन यूज किया जाता है, जिससे कि आपका मॉइस्चर की वजह से सॉइल के कॉन्टेक्ट में ना आए और उसकी वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग प्रेशर और श्रिंकेज जो है वो देखने को ना मिले, जिससे कि हमारा जो स्ट्रक्चर होगा वो स्टेबल रहेगा। चलिए, तो ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें जिससे हम लोग जो स्वेलिंग प्रॉपर्टीज़ को एलिमिनेट कर सकते हैं। तो सबसे पहला चीज़ ये है कि अगर आप कोई भी स्ट्रक्चर बना रहे हो, जैसे कि आपको पहले ही इस चीज़ को फाइंड करना है कि वहाँ की स्वेलिंग प्रेशर कितनी है, ये स्वेलिंग प्रेशर कितनी है, तो इसके अकॉर्डिंगली आप कहाँ वहाँ पे क्या कर सकते हैं, लोडिंग दे सकते हैं। जो भी आपका स्वेलिंग प्रेशर होगा उससे ज़्यादा अगर आप लोडिंग देते हैं तो उसको जो है वो काउंटर एक्ट करेगा। उसके बाद है आपका लाइम स्टेबलाइजेशन। लाइम स्टेबलाइजेशन करने से क्या होता है, आपका जो प्लास्टिक लिमिट है और लिक्विड लिमिट है वो रिड्यूस हो जाता है, जिससे कि हमारा सॉइल जो है स्टेबल बनता है। उसके बाद है आप वर्टिकल ड्रेंस का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं आप इमेज में, वर्टिकल ड्रेंस इसलिए यूज़ किया जाता है कि आपका जो भी मॉइस्चर आएगा वो जल्दी से वहाँ से ड्रेन हो जाए, जिससे कि आपके सॉइल को ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े। इसके अलावा जैसे मैंने पहले भी बात किया कि आपका जो फाउंडेशन होगा काफ़ी डीप तक जाएगा, जिससे कि आपका स्वेलिंग और श्रिंकिंग प्रॉपर्टी जो है वो इन्फ्लुएंस ना कर पाए फाउंडेशन को। इसके अलावा आपको क्या करना है, एक डीप रूटेड वेजिटेशन जो है वहाँ पे आसपास में लगाना है, ताकि आपका जो एक्सेसिव वाटर कंटेंट होगा, एक्सेसिव मॉइस्चर जो होगा, उसको जो है वो जो प्लांट्स के जो रूट है वो एब्जॉर्ब कर ले। तो इंजीनियर्स, तो कुछ इस तरीके से आपके expansive soil को पहचाना जाता है, आइडेंटिफाई किया जाता है, और इससे हम ये जानते हैं कि हम जहाँ पे construction कर रहे हैं वहाँ पे उस सॉइल की डिग्री ऑफ सिविरिटी जो है कितनी है और उसके लिए क्या-क्या रेमेडीज हम ले सकते हैं। तो इंजीनियर, इस तरीके के कंटेंट्स आप और भी चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। अगर कोई भी डाउट आपको आता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए सिविल गुरुजी के साथ। धन्यवाद।